Hi Everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं राहुल जायसवाल एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR tutorials में। तो दोस्तों अच्छी तरीके से पढ़ाई कर रहे हो कि नहीं? आप लोगों के लिए इतना मेहनत कर रहे हैं तो यार प्लीज वेस्ट मत होने दो, अपने दोस्तों को शेयर करके बताते रहो कि यार हम इतना मेहनत तरीके से वीडियो बना रहे हैं। सिक्स स्टैंडर्ड का पूरा साइंस, पूरा मैथ्स अवेलेबल हो रहा है, तो प्लीज सबको शेयर करके इन्फॉर्म कर दो अपने सभी दोस्तों को, चाहे स्कूल में हो, चाहे क्लास में हो, ट्यूशन में हो, या फिर आपके गली मोहल्ले में हो, कहीं पे भी हो, हर एक को बता देना, ठीक है। तो चलिए आज एक और जो चैप्टर हमारा चल रहा था जिसका नाम है simple machine, साइंस का लेक्चर ले आया हूं और इस साइंस के लेक्चर में लेक्चर नंबर टू है आज, और ये पूरा चैप्टर जो बचा हुआ है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो simple machine क्या है, वैसे ऑलरेडी मैंने शुरुआत की थी कि कुछ ऐसा मशीन जिसके अंदर बहुत ज्यादा पार्ट्स नहीं होते। जैसे मैंने एक साइकिल का एग्जांपल दिया था, तो साइकिल में आप देखोगे तो बहुत सारे पार्ट होते हैं। साइकिल का चेन होता है, पैडल होता है, सीट होता है, पीछे कैरिज होता है जिसपे डबल सीट बिठा के चलाते हैं, करेक्ट, हैंडल होता है, ब्रेक्स होते हैं, तो कई सारी चीजें। तो वो एक simple machine नहीं है, वो एक कॉम्प्लेक्स मशीन है। simple machine क्या होता है, हमने कई सारे एग्जाम्पल दिए थे, जैसे स्क्रू ड्राइवर है आपका, वेजेस स्क्रू ड्राइवर है, क्या एक simple machine है यार, नट खोलने में काम आता है, एक मशीन है ना वो, ठीक है ना। आपका खीला जो आप दीवार में ठोकते हो वो भी एक मशीन है, एक ठोका खत्म, हैमर हथौड़ा वो भी एक simple machine है। हमने वेजेस पढ़ा था, हमने इंक्लाइन प्लेन पढ़ा था कि कोई ड्रम को मुझे कोई ट्रक पे चढ़ाना है तो एक सिंपल सा एक फल्ली ले लो लंबा चौड़ा, उसको रख दो ऐसा करके और उसके ऊपर ड्रम को ऐसा करके चढ़ा दो, वो भी एक मशीन है। लीवर हमने पढ़ा था, लीवर क्या होता है ये सब चीज पढ़ा था। तो आज भी लीवर पढ़ेंगे और उसके से तीन टाइप के प्रकार होते हैं वो पढ़ेंगे, प्लस साथ ही में क्या हम लोग मशीन्स को किस चीज की जरूरत पड़ती है, मेंटेनेंस की जरूरत पड़ती है, और भी एक दो टाइप है वो हम लोग पढ़ने वाले इस वीडियो के अंदर, ठीक है। तो आप लोग तैयार रहना। लेकिन ये जो हमारा एप्लीकेशन है JR tutorials का, जिन्होंने डाउनलोड नहीं किया है कर लो, रजिस्टर और लॉगिन कर लेना। वहां पे फ्री ऑफ कॉस्ट क्विजेस आ रहे हैं। क्विज एक क्वेश्चन है, चार ऑप्शन है, देखो आप कितने स्मार्ट हो आपको पता चलेगा। जाके क्विज अटेम्प्ट करो, टेस्ट सीरीज आ चुके हैं, वीडियोस आ चुके हैं, सब कुछ आ रहा है, प्लीज जाके कर लेना। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, ये मेरा आईडी है, ठीक है। शुरुआत करें वीडियो की, चलिए। तो देखो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे लीवर का मतलब क्या होता है। देखो लीवर का मतलब हमने पिछले लेक्चर में ही पढ़ाया था आपको, इसका एक प्रॉपर डेफिनेशन भी है। एक स्ट्रॉन्ग रॉड और crowbar use to remove the big stone, बड़े बड़े जो पत्थर होते हैं उसको हटाने में काम आता है। ये मैंने कल के दिन भी बताया था लेक्चर नंबर वन में कि समझ लो एक एक आदमी है, एक फार्मर है, एक मैदान है और मैदान में बहुत बड़ा पत्थर रखा हुआ है। तो हम क्या करते हैं, एक बड़ा सा लंबा सा रॉड ले लेंगे, वो रॉड चाहे लोखंड का बना हो या फिर कोई भी ऐसे चीज का बना हो जो बहुत ज्यादा मजबूत हो, उसको हम लोग लेंगे और उसके नीचे, वो रॉड के नीचे क्या करेंगे, एक पत्थर रख देंगे या फिर कुछ ऐसा चीज रखेंगे जो उसका एक फलक्रम जैसा काम करेगा। मतलब ये एक ऐसा पॉइंट है यहाँ पे, उसको हम लोग बोलेंगे, वो पॉइंट को हम लोग बोलेंगे फलक्रम। क्या बोलते हैं दोस्तों, फलक्रम। फलक्रम मतलब क्या होता है, एक ऐसा पॉइंट जहां पे वो चीज अटक सके या फिर उसको उसका जो लोड है वो डिवाइड हो सके। जैसे हमारा हाथ देखो, ये जो पार्ट है ये हिंज जैसा काम करता है, फलक्रम जैसा काम करता है, ठीक है ना। यहां पे हमारा एक जुड़ा हुआ है ना, एक जुड़ाव है यहाँ पे, अगर ये नहीं होता तो हम हाथ को बेंड नहीं कर पाते। वैसे यहाँ पे अगर मुझे इस पत्थर को उठाना है तो पहली बात तो ये जो पत्थर, जो रॉड है, जो आपका ये रॉड का जो एंड है ये पत्थर के नीचे जाना चाहिए, ये बड़े पत्थर के नीचे जाना चाहिए। और यहाँ पे कुछ ऐसा चीज भी होना चाहिए ताकि हम यहाँ पे क्या लगा सकते हैं, यहाँ पे अपना एफर्ट लगा सके, मेहनत जो होता है ना, दम जो बोलते हैं ना, दम लगा के हईशा, तो ये एफर्ट जो है, फोर्स जो है वो यहाँ पे लगा सके ताकि ये जो रॉड है उसका जो दम है, मतलब ये जो रॉड है इसका दम यहाँ पे लगेगा, एफर्ट यहाँ पे लगेगा, तो यहाँ पे अगर एफर्ट लग रहा है नीचे की तरफ तो ये वाला हिस्सा ऊपर की तरफ उठेगा, समझ रहे हो? तो ऊपर की तरफ उठेगा तो ये पत्थर जो है वो अवे पुश हो जाएगा। तो इसके लिए तीन चीज चाहिए होता है। तो जो लीवर होता है इसमें क्या होता है, तीन पार्ट होता है। क्या होता है, लीवर है थ्री पार्ट्स। एक तो एफर्ट आपको लगाना पड़ेगा, दम लगाना पड़ेगा, दम लगा के हईशा। दूसरा आपको लोड लगाना पड़ेगा, कैसा लोड है वहां पे उसके हिसाब से, और तीसरा जो है फलक्रम। अगर ये पॉइंट नहीं रहेगा फलक्रम का, एक एक आपको अगर डायरेक्ट समझ लो कि ये नहीं होता, ये पत्थर को निकाल दो, ये पूरा जो पत्थर है इसको पूरा निकाल दो, सिर्फ यही पत्थर होता तो आप डायरेक्ट उसको पुश कर पाओगे नहीं, फिर तो आपका पूरा एकदम ओरिजिनल ताकत लगेगा, तो हल्क जो रहेगा ना वही हिला पाएगा, बाकी नहीं हिला पाएगा। तो यहाँ पे ओरिजिनल ताकत लग रहा है। लेकिन अगर ये एक पत्थर आने की वजह से क्या हो गया, एक उसको एक पॉइंट मिल गया, एक सहारा मिल गया, एक एक ऐसा पॉइंट मिल गया जहां से आप अगर एक्स्ट्रा एफर्ट लगा रहे हो तो वो पॉइंट से वो क्या करेगा, बैलेंस करने की कोशिश करेगा और उस बड़े पत्थर को या फिर कोई भी बड़े ऑब्जेक्ट को हिलाने की कोशिश करेगा। तो इसके लिए लीवर का इस्तेमाल किया जाता है। कोई भी बड़े चीज को मूव करने के लिए एक स्ट्रॉन्ग या फिर रॉड होता है। ये क्या है, it is nothing but a simple machine. ये भी एक simple machine है ना। तो सोचो, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मशीन का मतलब यही होता है कि कोई भी काम को आसान करे। हमारा कोई भी काम अगर आसान हो रहा है तो वो एक मशीन है। और कौन सा मशीन है, simple machine है। और simple machine कब होता है, जिसमें कोई एक या दो ही पार्ट लगे हो। तो ये बेचारा तो एक ही पार्ट है, एक लंबा सा रॉड है, क्रोबार बोल सकते हो या फिर एक लंबा रॉड बोल दो, आयरन रॉड बोल दो, ये क्या एक बार है, एक रॉड है, क्या है ये रॉड है। तो उसी से हम लोग वो पत्थर को हिला पा रहे हैं। That is nothing but the simple machine. मतलब क्या हुआ, ये जो रॉड हुआ एक simple machine हुआ, ठीक है। अब ये जो लीवर है हमारा, जो हम लोग पढ़ रहे हैं, ये तीन प्रकार के होते हैं। कौन से होते हैं, there are three types of lever. एक होता है आपका फर्स्ट ऑर्डर लीवर, दूसरा होता है सेकेंड ऑर्डर लीवर, और तीसरा होता है आपका थर्ड ऑर्डर लीवर। ये क्या होता है, ये फर्स्ट ऑर्डर लीवर क्या है, सेकेंड ऑर्डर लीवर क्या है, ये थर्ड ऑर्डर लीवर क्या है, ये ऑर्डर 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 क्या हो रहा है बार बार, तो यार ध्यान से देखना पड़ेगा। तो यहां पे आप देखो फर्स्ट ऑर्डर लीवर में क्या होता है कि जो फलक्रम होता है ये एक ऐसा पॉइंट है जो एकदम जो बार है उसके बीचों बीच होता है, देख रहे हो यहां पे। तो यहां पे आप अपना एफर्ट लगा रहे हो, यहां पे अपना दम लगा रहे हो आप, और यहां पे आप लोड लगा रहे हो। तो इससे क्या हो रहा है कि दोनों बैलेंस हो रहा है, एफर्ट और लोड दोनों बैलेंस हो रहा है क्योंकि ये फलक्रम बीच में है। तो ये आपका फर्स्ट ऑर्डर हुआ, ठीक है। सेकेंड ऑर्डर में क्या हो रहा है कि ये आपका समझ लो लीवर है, ठीक है, यहां पे आप लोड लगा रहे हो बीचों बीच, लेकिन फलक्रम एक कोने में, मतलब किसी एक कोने में आपका एक फलक्रम का पॉइंट दे रखा है और एफर्ट ऐसा लगा रहे हो। तो मुझे एक बात बताओ कि समझ लो कि यहां पे आपका फलक्रम है, यहां पे आपका लोड रखा हुआ है, यहां पे आप एफर्ट लगाओगे तो ये कैसे मूव करेगा, ये जो चीज है यहां पे एफर्ट लग रहा है तो ये कैसे मूव होगा, इस तरफ मूव होगा, मतलब ऊपर की तरफ जो है वो मूव हो जाएगा। एंड वही थर्ड ऑर्डर में क्या हो रहा है कि आपने फलक्रम यहां लगाया हुआ है, एफर्ट बीच में लगा रहे हो और लोड इस तरफ लगा रहे हो, तो आपका क्या हो जाएगा कि लोड इस तरफ है और एफर्ट इस तरफ है, तो ये इस तरफ जाने की कोशिश करेगा। मतलब कहीं ना कहीं यहां पे तीनों के तीनों जो लीवर का यूज जो हो रहा है वो अलग-अलग तरीके से हो रहा है। तो आपने देखा होगा, पहली बात तो एक सवाल ये भी उठता है कि ये लीवर और भी कहां देखा गया है, मतलब और कहां कहां यूज होता है। तो चलो पत्थर उठाने के लिए यूज होता है, लेकिन there are so many other things भी हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं, लीवर का इस्तेमाल करते हैं। बहुत सारे मशीन्स में भी एज ए लीवर जो है वो इसका इस्तेमाल किया जाता है, करेक्ट है। तो उम्मीद करता हूं कि ये जो लीवर है ये क्या होता है आपको समझ में आ गया होगा। आगे बात कर लेते हैं हम लोग, नेक्स्ट अगर बात करें तो ये है पुल्ली। अब पुल्ली का मतलब क्या होता है, ये देखो पुल्ली ऐसा होता है दिखने में। आपने कुआं देखा है, कुआं, कुएं में आप जब बाल्टी भर के पानी निकालते हो, ठीक है, बाल्टी भर के पानी निकालते हो तो ये पुल्ली होता है। ये जो दिख रहा है इसको बोलते हैं पुल्ली। ये जो अरेंजमेंट दिख रहा है this is nothing but the pulley. इसको हम लोग क्या बोलते हैं, पुल्ली बोलते हैं, जो कि एक आ, किसी ऑब्जेक्ट से या फिर किसी चीज से लटका हुआ रहता है, ठीक है। तो ये क्या होता है, it is nothing but a device with a grooved wheel. एक ये ये व्हील होता है, एक चक्का होता है, चक्का बोलते हैं ना, टायर, टायर मतलब वो तो रबर वाला पार्ट हो गया, लेकिन रबर के अंदर जो रिम होता है जिसको हम लोग व्हील बोलते हैं, तो ये व्हील है लेकिन इसके अंदर ग्रूव है, और ग्रूव के अंदर से क्या जा रहा है, ये जो रस्सी आपको दिख रहा है, ये रस्सी जो है ये ग्रूव वाली ग्रूव के अंदर से होके जा रही है, इस प्रकार से होके ये रस्सी जा रही है। और ये रस्सी से क्या अटैच है, एक हुक अटैच है, ये दिख रहा है, ये हुक है। क्रेन देखा है, क्रेन, बड़ा बड़ा क्रेन देखा है, क्रेन जो बड़े बड़े चीज को उठाता है, तो क्रेन में नीचे हुक लगा रहता है, तो वैसे ही हुक है। यहां पे कितना भी हो सके तो हैवी ऑब्जेक्ट अगर आपको डालना है तो यहाँ पे हैवी ऑब्जेक्ट डाल लो, ठीक है, और वो हुक क्या करेगा, उसको पकड़ लेगा। अब आपको उठाना है तो समझ लो कि आपका वो जो वजन है वो बहुत ज्यादा हैवी नहीं है, तो आप खुद खुद से क्या करोगे, वो रस्सी को खींचोगे खींचोगे खींचोगे, तो ये क्या उठेगा, ये ऊपर के ऊपर ऊपर जो है वो लिफ्ट होता रहेगा। तो सेम ऐसे ही हम लोग जो कुएं में से पानी निकालते हैं वो ऐसे ही करते हैं, बाल्टी फेंकते हैं, बाल्टी में पानी भर जाता है, ठीक है, और फिर हम लोग रस्सी से उसको धीरे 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 खींचते हैं। तो खींचने में आसानी कैसे हुआ, हम लोग का दम क्यों नहीं लग रहा है, क्योंकि देखा जाए तो बाल्टी भारी होती है, नॉर्मल है, बाल्टी डाल के ऐसे खींचो तो बहुत ज्यादा दम लगेगा, लेकिन वही पुल्ली के ऊपर से रस्सी गया हुआ है तो बहुत आसानी से हम लोग खींच सकते हैं उसको। क्यों? क्योंकि पुल्ली से लोड क्या हो गया, डिवाइड हो गया। तो अगर एक ऐसा डिजाइन किया हुआ ग्रूव व्हील है जिसमें थ्रेडेड डिजाइन होते हैं, मतलब रस्सी डालने का एक जगह होता है to lift the heavy weights, तो उसी चीज को क्या कहा जाता है, पुल्ली कहा जाता है। और इसका इस्तेमाल कई सारे मशीनों में होता है। मतलब ये तो आपका एक Simple Machine हो गया, pulley is nothing but simple machine. क्या है पुल्ली, एक व्हील तो है और उसमें एक रस्सी लग रहा है, तो ये एक Simple Machine है। लेकिन इसी Simple Machine का इस्तेमाल बहुत सारे चीज में होता है, जैसे क्रेन में होता है, ठीक है, बड़े बड़े लिफ्टर में होता है, लिफ्टर जो बड़े बड़े हैवी ऑब्जेक्ट को उठाते हैं, ठीक है, कुएं में होता है, वेल कुआं, ठीक है ना, एक्सेट्रा मैं लिख रहा हूं यहाँ पे, मतलब इतने सारे चीजें हैं इसमें। ये जो पुल्ली का अरेंजमेंट है, ठीक है, बहुत सारे हैवी हैवी मशीनरीज होती है, इसमें इस्तेमाल होता है। लेकिन हैवी मशीनरीज तो पढ़ना ही नहीं हमें, हमें तो Simple Machine पढ़ना है। तो pulley is a simple machine by which a human being can also lift the heavy weight by just applying a thread on it. Thread मतलब रस्सी, धागा नहीं, हाँ ठीक है, ये चीज से कर सकते हैं। तो ये हो गया पुल्ली, समझ में आ गया पुल्ली क्या है, किसके लिए इस्तेमाल होता है, क्या सब चीजें हैं, ये आपको क्लियर हो गया होगा। अगले लेक्चर पे चलते हैं, अब मतलब माफ करना, अगले टॉपिक पे चलते हैं। अगला जो टॉपिक है हमारा वो है दोस्तों आपके लिए a wheel and axle. Wheel and axle मतलब क्या होता है, समझ लो कि आपने ये देखा है क्या, कार देखा है, कार, ठीक है, समझ लो क्या होता है कि एक बीच में एक रॉड होता है और यही रॉड के दोनों साइड टायर लगे होते हैं, ये एक टायर, ये एक टायर, और यहां से आपका समझ लो कि आपका कार है, ठीक है ना, ये आपका फ्रंट व्यू बता रहा हूं मैं, टॉप व्यू बताने की कोशिश कर रहा हूं, ये आपका कार है, ठीक है ना, यहाँ पे आपका स्टीयरिंग व्हील है, ठीक है ना, ये आपका इस प्रकार से।
ठीक है, यहाँ पे दूसरा टायर, ठीक है। तो ये ये जो आपको दिख रहा है ये क्या होता है, ये बीच वाला जो पार्ट होता है, जो रॉड होता है वो एक्सल होता है और ये उसके व्हील होते हैं। तो कभी भी अगर कोई व्हील और साथ में एक्सल है तो उसका इस्तेमाल किया जा सकता है, जैसे कि जाइंट व्हील। जाइंट व्हील आपने देखा है, ये बीच में क्या होता है, एक एक्सल होता है यहाँ पे और उसके ऊपर एक बड़ा सा सर्कल कनेक्टेड है। आप कभी बैठे हो जाइंट व्हील में, कमेंट करके बताओ कौन कौन लोग जाइंट व्हील में बैठे हो, और नीचे जब आता है जाइंट व्हील तो कैसे गुदगुदी होती है, वो हुआ है कि नहीं आपके साथ? मेरे को तो बड़ा डर लगता है यार, मतलब जायंट व्हील में मजा बहुत आता है, लेकिन जब वो ऊपर चले जाता है टॉप पे और जब वो नीचे की तरफ आता है तो ऐसा लग रहा है यार गिर जाएंगे गिर जाएंगे, और अजीब सी एक गुदगुदी बेचैनी सी होती है। होता है कि नहीं आपके साथ? तो जरूर से एक बार बैठना, जिन्होंने नहीं बैठा एक बार जाके जायंट व्हील में बैठो, बहुत मजा आता है, ठीक है। तो जरूर से करके देख सकते हो। तो जायंट व्हील में क्या होता है, पुल्ली, माफ करना, व्हील एंड एक्सल का अरेंजमेंट होता है। वैसे ही सेम ये चीज कार में इस्तेमाल होता है, लेकिन कार एक हैवी मशीनरी हो गया, मशीन हो गया, कॉम्प्लेक्स मशीन हो गया, लेकिन ये एक तरीके से Simple Machine में आप काउंट कर सकते हो और इसका इस्तेमाल बहुत सारी जगह पे किया जाता है जहां पे एक्सल होता है और उसके अराउंड में व्हील्स लगे होते हैं। व्हील्स चाहे छोटे हो चाहे बहुत बड़े हो, ये भी क्या है, व्हील ही है ना, एक बड़ा सा टायर तो है, ये टायर मतलब व्हील है, चक्का, ठीक है ना, क्या है, गोल गोल घूम रहा है, इसमें सीट्स लगे हुए हैं, यहाँ पे लोग इंसान बैठते हैं, यहाँ पे इंसानों बैठते हैं और यहाँ पे मजा मारते हैं, करेक्ट है। अम्यूजमेंट पार्क, बहुत सारे स्लाइड्स वगैरह, ये सब जगह, रिसोर्ट वगैरह में ये सब चीज होता है, मेला वगैरह लगता है तो ये सब चीज होता है, करेक्ट है, समझ में आ रहा है, क्लियर? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको क्लियर हो गया होगा। तो पुल्ली क्या होता है समझ लिया, लीवर क्या होता है समझ लिया, व्हील एंड एक्सल क्या होता है समझ लिया। अब जब मशीन्स है तो जैसे कि हमने पढ़ा, मशीन्स जब होते हैं तो यार उसका मेंटेनेंस भी होता है। मेंटेनेंस का मतलब क्या होता है, उसको दुरुस्त करना। जैसे कि समझ लो कि हम इंसान लोग खाना क्यों खाते हैं, क्योंकि हमें एनर्जी चाहिए होता है। तो मशीन्स को क्या चाहिए होता है, या तो बिजली चाहिए होता है, इलेक्ट्रिसिटी चाहिए होता है, या तो नहीं चाहिए होता, या तो ह्यूमन बॉडी का एफर्ट्स, फोर्स चाहिए होता है। जैसे हमने देखा कि पुल्ली को खींचने के लिए ताकत चाहिए, वो सब चीज हो गया। लेकिन जब मशीन है तो मशीन में खराबी भी आती होगी, तो हम लोग जब खराब होते हैं यानी कि जब हम बीमार पड़ते हैं तो हम दवाइयां खाते हैं, हम डॉक्टर के पास जाते हैं, इंजेक्शन लेते हैं। उसी प्रकार मशीन्स का भी एक लाइफ होता है और मशीन्स को भी इलाज की जरूरत होती है, और उस इलाज को, मशीन के इलाज को ही क्या बोलते हैं दोस्तों, बोलते हैं मेंटेनेंस। क्या बोलते हैं, मेंटेनेंस बोलते हैं। यानी टाइम टू टाइम जो मशीन्स होती हैं, क्या होती है, टाइम टू टाइम उसको भी इलाज की जरूरत है, यानी कि उसको भी ट्रीटमेंट चाहिए होता है। तो अगर हम इंसानों के ऊपर ट्रीटमेंट होता है तो उसको तो हम लोग क्या बोलते हैं कि भाई हमारा इलाज हो रहा है, हम लोग बीमार थे इसके लिए हो रहा है। लेकिन मशीन्स के ऊपर जब ट्रीटमेंट होता है तो उसको कहा जाता है मेंटेनेंस, और मेंटेनेंस भी टाइम टू टाइम चाहिए होता है कोई भी मशीन को। अब जैसे कि क्या होता है कि समझ लो एक पंखा है मेरे पास, वैसे पंखा is a complex machine, लेकिन एग्जाम्पल के तौर पे मान लो कि पंखा है, तो पंखे में टाइम टू टाइम ग्रीसिंग करना पड़ता है, ठीक है ना, उसके मोटर खराब हो जाता है तो उसके कॉपर वाइंडिंग्स चेंज करने पड़ते हैं, ठीक है, उसके कैपेसिटर चेंज करने पड़ते हैं, ठीक है। गाड़ी जो होता है तो गाड़ी में इंजन ऑयल होता है, इंजन ऑयल चेंज करना पड़ता है, ठीक है, ब्रेक्स वगैरह जो होते हैं उसको टाइट करना पड़ता है, ठीक है, फिर ट्यूनिंग करना पड़ता है। ये आपको थोड़ी बहुत चीजें पता होगी जो बेसिक होती है वही बता रहा हूँ, ब्रेक टाइट करना, ये सब करना, तो ये सब क्या है, it is nothing but the maintenance. तो कोई भी मशीन होगा, जैसे मैंने पुल्ली का एग्जांपल बताया था, ये पुल्ली है, यहां से रस्सी जो है वो नीचे की तरफ गई हुई है, ठीक है ना, ये आपका पुल्ली है। तो ये पुल्ली जो है इसमें जो रस्सी है यहाँ पे अटक भी सकता है, तो कहीं कुछ फंस गया, ये जो बीच में एक्सल है और पुल्ली जो गोल गोल घूम रहा है उसमें हो सकता है फ्रिक्शन आ जाए या फिर जंग पकड़ ले, तो बहुत सारे फैक्टर्स हो सकते हैं, जैसे कि एग्जांपल के तौर पर मैं बात करूं क्या क्या फैक्टर्स हो सकते हैं, तो फैक्टर्स की बात करूं जो मेंटेनेंस को पैदा करते हैं और मेंटेनेंस करने को जरूरी करते हैं, जो कि है दोस्तों डस्ट पार्टिकल, धूल मिट्टी जम जाता है, ठीक है, या फिर उसके ऊपर जंग लग जाएगा, रस्ट लग जाता है, लोखंड के ऊपर जंग पकड़ लेता है ना तो जंग लग सकता है। इसके अलावा बहुत सारे एक्सटर्नल फैक्टर है, पत्तियां, एक्सटर्नल फैक्टर्स वगैरह इसके ऊपर आ जाते हैं। तो ऐसे कई सारे रुकावटें आ सकती है जिसकी वजह से मशीन्स को भी टाइम टू टाइम मेंटेनेंस की जरूरत पड़ती है और उसको दुरुस्त करना पड़ता है, ठीक करना पड़ता है। क्लियर है, समझ में आ गया? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो बस यही था दोस्तों, इसी के साथ हमारा ये जो लेक्चर है ये होता है टोटली कंप्लीट, और इसी के साथ जो Simple Machine जो हमारा चैप्टर है ये भी हो गया टोटली हंड्रेड परसेंट कंप्लीट। जी हाँ दोस्तों, मजा आ गया पढ़ा के, और उम्मीद करता हूं आपको पढ़ के भी मजा आया होगा। तो इसी के साथ वीडियो समाप्त होता है। अगला लेक्चर जब आएगा उसमें और भी ऐसे चैप्टर्स हम लोग शुरुआत करेंगे और फटाफट सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। तो बस आप लोग अच्छे तरीके से वीडियोस देखो और जितना हो सके पढ़ाई करते रहो, ठीक है। तो अगर ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना, और पहली बार चैनल पे आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करना, ठीक है दोस्तों। तो जल्दी मिलेंगे हमारे एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.